हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नए हेल्थ रिलेटेड टॉपिक के वीडियो को लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सिरदर्द को ठीक करने के लिए कुछ सिंपल एक्सरसाइज के बारे में, जिन एक्सरसाइज को करके आप अपने सिरदर्द को तुरंत ठीक कर सकते हैं। कई बार जो आपको सिरदर्द होता है वो टेंशन और स्ट्रेस के कारण भी होता है। कई बार आपको migraine का अटैक आता है जिसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा सिरदर्द होता है। और कई बार जब आपके सर्वाइकल रीजन में नर्व कंप्रेस होती है जिसके कारण जो दर्द है आपका सिर में आगे तक आता है, जिसे हम सर्वाइकोजेनिक headache भी कहते हैं। और कई बार ये आपको गैस के कारण भी होता है। तो ये अलग-अलग तरीके के सिरदर्द होते हैं जिसके कारण आपको काफ़ी परेशानी होती है और कई बार तो आप पेन किलर खाकर भी सिरदर्द को ठीक नहीं कर सकते। तो ऐसे कंडीशन में आप इन एक्सरसाइज को ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर फायदा मिलेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। बट स्टार्ट करने के पहले आप में से जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन बटन को भी दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहें। फ्रेंड्स, जब भी आपको सिरदर्द होता है तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके ब्लड सर्कुलेशन का। कई बार ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर ना होने के कारण भी आपको headache होता है। तो इसमें आपको फर्स्ट एक्सरसाइज में इसमें फील करते हुए थंब को ऊपर से नीचे की तरफ लेकर आना है, अंगूठे को ऊपर से नीचे लाएंगे और जहां पर आपको होलो शेप मिलेगा, थोड़ा सा अंदर की तरफ गड्ढा, वहां पर आपको अपने थंब से प्रेस करना है और इसे प्रेस करते हुए क्लॉकवाइज इस तरीके से हल्का सा रोटेट करेंगे। हल्का सा आपको थोड़ा सा पेन भी हो सकता है, ये आपका प्रेशर पॉइंट है। इसे क्लॉकवाइज पांच बार और एंटी क्लॉकवाइज पांच बार इस तरीके से रिपीट करेंगे। फिर से थोड़ा सा रेस्ट लेंगे, अगेन इसको इस तरीके से अंगूठे को लेकर आएंगे, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इसको मसाज करते हुए प्रेशर पॉइंट को दबाते हुए रिलीज करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको अपनी तीन फिंगर इस तरीके से ले लेंगे और इसको आपको नीचे से ऊपर की तरफ मसाज करते हुए लेकर जाना है। हमेशा ध्यान रखिए आपको नीचे से ऊपर की तरफ ही मसाज करना है। सिर में इस तरीके से मसाज करते हुए अपनी फिंगर्स को लेकर जाएंगे। इसे भी आप पाँच से दस बार इस तरीके से रिपीट करेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आपको अपनी फिंगर को बाहर से अंदर की तरफ इस तरीके से लेकर आना है। इस तरीके से भी आप बाहर से अंदर की तरफ मसल्स को रिलीज करेंगे। इससे आपके जो सिर का ब्लड सर्कुलेशन है वो काफ़ी अच्छे से इंप्रूवमेंट होगा, जिससे आपको headache में काफ़ी रिलीफ देखने को मिलेगा। इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आपको जो आपकी ट्रेपेजियस मसल्स होती है वहां पर आपको अपने हाथों से इस तरीके से ग्रिप कर लेना है और ट्रेपेजियस मसल्स के अपर फाइबर को इस तरीके से दबाते हुए रिलीज करना है। इससे भी आपको अपने सिरदर्द को ठीक करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। इसे भी आपको कम से कम तीस सेकेंड या एक मिनट तक करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आपको अपनी फिंगर को जहां पर आप फील करेंगे एक उभार सा महसूस होगा, वहां पर अपनी फिंगर को प्लेस करना है और अब आपको अपने सिर को ऊपर इस तरीके से जितना हो सके ऊपर लेकर जाएंगे और जितना हो सके नीचे लेकर आएंगे। इसमें आपको ध्यान रखना है कि अपनी उंगलियों को अपनी जो सर्वाइकल बोन है उस पर प्रेशराइज करके रखना है और दबाते हुए up and down head movement करना है इस तरीके से। और इसी में अब आपको लेफ्ट और राइट भी नेक मूवमेंट करना है।
तो इसे भी आप पाँच से दस बार ऊपर और पाँच से दस बार नीचे इस तरीके से रिपीट करेंगे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आपको जो आपकी आईब्रो है, जहां पर आपकी आईब्रो एंड होती है वहां पर इस तरीके से फिंगर से प्रेस करेंगे और अब आपको प्रेस करते हुए इसमें क्लॉकवाइज इस तरीके से रिलीज करते हुए क्लॉकवाइज उंगलियों को घुमाना है और इसमें भी आपको पाँच से दस बार क्लॉकवाइज और पाँच से दस बार इसमें आपको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। ये भी आपको इस तरीके से परफॉर्म करना है। इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आपको थोड़ी सी फिंगर को ऊपर लेकर आना है और आपके आईब्रो के बीचों बीच आपको एक उभार सा महसूस होगा, उस पॉइंट पर भी अपनी फिंगर को इस तरीके से रखना और इसमें भी आपको इस तरीके से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से रोटेट करते हुए मसाज करना है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आपको अपने फिंगर को बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से प्लेस करना है इस पॉइंट पे। इसमें भी आपको प्रेस करते हुए, दबाते हुए घड़ी की सीधी दिशा में और उल्टी दिशा में मसाज करते हुए इस तरीके से फिंगर को रोटेट करना है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको अपनी कान के पीछे वाली जो हड्डी होती है यहाँ पे आपको अपनी फिंगर को प्रेस करना है और इस जगह पर प्रेस करते हुए हल्का सा क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से रोटेट करते हुए मसाज करनी है। इसे भी आपको पाँच से दस बार क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रिपीट करना है। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ सिंपल एक्सरसाइज जिनको करके आप अपने सिरदर्द को ठीक कर सकते हैं। जब भी आपको headache हो, इन सभी एक्सरसाइज को जरूर अप्लाई करके देखें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।